हाइ फ्रेंज मैं अमिजन आई टुगुर जी में आपका स्वागत है दोस्तों आपके सामने कई बार यह प्रोब्लम आये होगी कि जैसे मैं f3 दबा रहा हूं और यह हो रहा है यह brightness ज्यादा हो रही है कम ज्यादा हो रही है f2 दबा रहा हूं तो कम हो रही है f3 दबा रहा तो उसके अंदर option क्या होता है जैसे की alt app to दबाना आपको तो alt app to दबाने के लिए आपको पहले function की दबाने पड़ेगी फिर alt app to दबाना पड़ेगा जब आपका यह alt app to काम करेगा नहीं तो वह काम नहीं करेगा तो ऐसी problem अगर आपके सामने आ रही है तो उसका solution किस तरी function की और action की में क्या difference है क्योंकि आगे जब आपन BIOS setup में चलेंगे तो वह चीज आपके सामने आएगी action की और function की तो मैं आपको बतायता हूं कि यह जो f1, f2, f3 लिखा हुआ है यह तो function की होती है और यह जो दूसरी की होती brightness कम ज्यादा करने की, volume कम ज्यादा करने की, track change कर और यह airplane mode वाली तो इस तरीके से यह जो options होते है वो होते action की, तो आप confuse मत होना की function की कौनसी होती है और action की कौनसी होती है, तो अब अपन इसको change करेंगे, यह option change करेंगे कि आप app2 दबाओ, app3 दबाओ, तो आपका function की काम करें, तो उसके लिए अपन को क्या करना है, इसके models में सब के अंदर अलग-अलग होता है, HP के अंदर F10 होता है, और Dell के अंदर F12 होता है, ASR में F2 होता है, ऐसे अलग-अलग होते हैं, आप Google करके check कर लिएगा, आपके जो model है, जो आपका brand है, उस brand के साब से उसकी BIOS की होती है, तो ठीक है, मैं इसको on करता हूं, और अब BIOS में चलते हैं, मैंने app 10 प्रेस किया, और यह BIOS में आगे है, ठीक है, अब यह इसका BIOS है, सब का BIOS आपको अलग-अलग मिलेगा, same BIOS किसी का नहीं मिलेगा, हर model, हर brand का BIOS अलग-अलग आता है, तो अपन इसके अंदर, आप किसी-किसी के अंदर यह जो option में बता रहा हूं, वो आएगा man के अंदर, इसके अंदर है configuration में, configuration में मैं जा रहा हूं, और इसके अंदर यह देखिए दोस्तो, action key, action key लिखावा है, और action key modes के आगे लिखावा enable, तो action key अपनी कौन सी थी, जो brightness कम ज्यादा करने वाली, वो enable है अभी, तो अपन इसको disable कर देंगे, तो जो function key ह करते है वो enable हो जाएगी, तो इसमें enter मेंने किया, enter करने के बाद, इसके disable पे लेका आया और, enter मार दिए तो dezable हो गए, ठीक है, और इसमें साफ साफ यहाँ पर इस्ट्रक्शन दिये वे हैं कि disabled, अगर आप करते हो तो क्या होता है, और enable करते हो तो क्या होता है, ठीक है दौ enable है तो आप disable कर दीजिए disable है तो enable करके देख लीजिए और इसके अलाबा हो सकता है कि behavior लिखावा हो तो behavior में आपके पास action key और function की दोनों का option आ रहा हो तो आप उसको function key पे change कर दीजिए तो आपकी problem का solution हो जाया यह करने के बाद आपको इसको save करके बहार निकलना तो exit पे आके save change and exit पे enter मारेंगे इसके अंदर save change yes enter और यह laptop restart हो रहा है यह देखो दोस्तों यह start हो गया है अब मैं इसको f2 दबा रहा हो यह देखो f2 दबा रहा हो तो कुछ ही नहीं हो रहा f2 f3 से कुछ ही नहीं हो रहा और यह volume कम ज्यादा करने की कुछ नहीं हो रहा अगर मैं function के साथ कर रहा हूँ कर रहा हूं तो यह refresh हो रहा है इस पर क्लिक करता हूं और F2 का बटम प्रेस करता हूं F2 का से rename होता है और यह में F2 जैसे दबाया और यह rename का option इसमें आ गया ठीक है इस तरीके से कि दोस्तों यह आप कर सकते हूं तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो प्लीज लाइक कीजिए चैनल पर पहली बार आये हो तो सस्क्राइब कीजिए थेंक्यू फर वाचिंग